इसमें कोई शक नहीं है कि horror फ़िल्मों में बरसात के दिन बड़े खतरनाक दिखाई देते हैं। वैसे भी बारिश का मौसम थोड़ा डरावना होता है। कई बार बरसात हमारे लिए काफ़ी अनसेफ होती है, जो हमें बीमार कर सकती है। साथ ही अगर बादल गरजने और बिजली के साथ बारिश हो तो तेज तूफ़ान आपकी जान भी ले सकता है। मुझे शुरू से ही बारिश नहीं पसंद, लेकिन उस दिन मैंने सोचा कि बारिश में कार के अंदर रहने से ही मैं सेफ़ रहूँगा। लेकिन मैं गलत था, एकदम गलत था। उस दिन मुझे नहीं पता था कि बरसात के दिनों में highway पर कार के अंदर रहना एक जाल भी हो सकता है, एक ऐसा जाल जिसमें मैं अकेला नहीं था। उस दिन मुझे मेरे भाई के बेटे की देखभाल करने के लिए मेरे भाई के घर जाना था, क्योंकि मेरे भैया भाभी की एक कार एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। मैंने और मेरे दूसरे भाई ने बच्ची की देखभाल की ज़िम्मेदारी ले ली थी। उस दिन देखभाल करने का दिन उसका था, लेकिन उसको उस रात कोई अर्जेंट काम आ गया था और उसने मुझसे पूछा कि क्या मैं उसकी जगह ले सकता हूँ। नॉर्मली मैं उससे कह देता कि मैं नहीं जा सकता, क्योंकि मुझे घर पर कुछ ज़रूरी काम था। मुझे वो काम करना ज़रूरी था और उन दिनों मेरी लाइफ में भी कुछ चल रहा था। पिछले कुछ दिनों में मैंने देखा कि मुझ पर नज़र रखी जा रही है। एक अजीब बूढ़ा आदमी हर रात खिड़की से मुझे देख रहा था। मुझे लगता है कि यह बूढ़ा आदमी बहुत डरावना था। वो नॉर्मल इंसान जैसा भी नहीं दिखता था। वो बिना कपड़ों के था। उसकी वाइट स्किन और बड़ी नाक थी और उसका एक बड़ा कुबड़ा भी था। इसके अलावा मैंने देखा कि उसने बैलेंस बनाए रखने के लिए हाथ में एक छड़ी पकड़ी हुई थी। वो दिखने में भी काफ़ी उदास लग रहा था। मैं ये देखने के लिए कई बार बाहर गया कि वो क्या चाहता है, लेकिन हर बार जब मैंने दरवाज़ा खोला तो वो वहाँ से जा चुका होता था। मैंने पुलिस को बुलाने या उस पर चिल्लाने की कोशिश की, लेकिन मैं उस तक नहीं पहुँच सका। मैं उसे ढूंढ नहीं पा रहा था और उसने भी मुझे जवाब नहीं दिया। मैं जानता था कि ये आदमी मेरा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा डरा हुआ था। मैंने सोचा शायद कुछ वक्त के लिए अपना घर छोड़ने से सब सही हो जाएगा और उस डरावने बूढ़े आदमी को मुझे घूरने के अलावा कुछ और करने को मिल जाएगा। सड़क बहुत लंबी थी और बहुत बारिश हो रही थी, फिर भी मैंने highway से जाने का डिसीज़न लिया। मैं जितनी जल्दी हो सके वहाँ पहुँचना चाहता था और मुझे पता था कि दूसरे रास्ते से बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। मैं कार में बैठ गया और उसे स्टार्ट ही करने वाला था, लेकिन मुझे याद आया कि मैंने अपने घर का दरवाज़ा खुला ही छोड़ दिया था। मैं कार से बाहर निकला और गेट बंद करने के लिए भागा। अगर मुझे ये बात पता नहीं लगती तो शायद वो डरावना बूढ़ा आदमी मेरे घर में घुस गया होता। अपने घर का दरवाज़ा बंद करने के बाद मैं कार में वापस गया और highway की तरफ़ जाते हुए कार की स्पीड तेज कर दी।
सड़क पर ज़्यादा भीड़ नहीं थी, ज़्यादा लोग ट्रैवल नहीं कर रहे थे। लेकिन मैं ये भी नहीं कह सकता कि highway बिल्कुल सुनसान था। मैं बारिश में सामने की खिड़की को साफ़ करते हुए चलता जा रहा था। जब मैंने वेदर चेक किया तो मुझे पता था कि काफ़ी ज़्यादा बारिश होने वाली थी। मुझे डर था कि बरसात के साथ ओले ना पड़ने लग जाए। ड्राइविंग के दौरान ओले पड़ना बहुत ही रिस्की हो सकता है और इससे मेरी कार भी डैमेज हो सकती है। दूसरी मुझे इस बात की भी फ़िक्र हो रही थी कि तेज बारिश में कहीं मेरी कार किसी दूसरी कार से टकरा ना जाए। इस कारण मैं इस बात पर बहुत ध्यान नहीं दे रहा था कि कार के अंदर असल में क्या चल रहा था। मुझे अपने पीछे सांसों की आवाज़ें सुनाई देने लगी। मैं तेज़ी से मुड़ा। मुझे लगा था कि यह मेरी इमेजिनेशन के कारण हो रहा था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। पिछली सीट पर मेरे पीछे एक आदमी बैठा था। यह वही बूढ़ा आदमी था और वो अपनी काली छोटी आँखों से मुझे घूर रहा था। बूढ़े की बगल वाली सीट पर एक बड़ी सी शीट बिछाई हुई थी। ये वो शीट थी जिसका यूज़ मैं पिछली सीट पर अपनी फालतू चीज़ों को ढकने के लिए करता था। क्या बूढ़े आदमी ने खुद को ढक लिया था और खुद को बेडशीट में छिपा लिया था ताकि मैं उसे देख ना सकूँ? वो किस वक्त मेरी कार में आया था जब मैं अपने घर का दरवाज़ा बंद करने गया था? मैं बूढ़े आदमी पर कई बार चिल्लाया। मैंने उससे पूछा कि वो वहाँ पर क्या कर रहा था और मैं उसे कार से बाहर जाने के लिए चिल्लाया। उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। वो बस अपनी डरावनी आँखों से मुझे देखता रहा। मैं highway से हटने का सोच रहा था, इसलिए मैं रोड पर पीछे मुड़कर देखा, लेकिन बूढ़े आदमी के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। जैसे ही मैं मुड़ने वाला था, उस आदमी ने अपनी छड़ी मेरी तरफ़ की और मेरे पैर पर छड़ी से ज़ोर से प्रेशर दिया। कार बहुत तेज स्पीड से चलने लगी और मेरे सामने आ रही कुछ कारों को भी टक्कर मारने लगी। मैंने अपना पैर इस छड़ी के प्रेशर से बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर पा रहा था। मेरे पैर पर इतना फोर्स कैसे आ गया था? ये बूढ़ा आदमी ना तो इतना ज़्यादा स्ट्रांग था और ना ही ज़्यादा कमज़ोर था, और वो जरा सा भी ज़ोर देता हुआ नहीं लग रहा था। वो आदमी मेरे पास आ गया और उसने अपना मुँह मेरी गर्दन पर रख दिया। मैं उसे मारने के लिए पीछे मुड़ना चाहता था, लेकिन मैं मानो पैरालाइज हो गया था। यह नॉर्मल नहीं था, मैं काफ़ी डर गया था। मेरे साथ पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। कार तेज़ी से आगे बढ़ रही थी और बारिश तेज होती जा रही थी, जिससे कार को कंट्रोल करना और भी मुश्किल होता जा रहा था। मेरी कार के अंदर मैंने फील किया कि बूढ़े आदमी ने अपना मुँह और फैला लिया था, लेकिन अचानक कोई तेज चीज़ मेरे गर्दन में घुसी। बूढ़ा आदमी मुझे काट रहा था। एक चीख के साथ मैं फिर से खुद को थोड़ा कंट्रोल कर पा रहा था, लेकिन मैं उसे नहीं मार सका। साथ ही मेरा कार से कंट्रोल हट गया था तो कार highway से नीचे जाने लगी थी। बारिश के कारण मेरे लिए कार को दोबारा कंट्रोल कर पाना इम्पॉसिबल हो गया था और मैं एक बीम से जा टकराया और मेरा एक्सीडेंट हो गया। मैं कुछ दिनों बाद एक हॉस्पिटल में जागा। मेरे लिए ये एक चमत्कार जैसा ही था कि मेरी कार की किसी और कार के साथ टक्कर नहीं हुई थी, लेकिन मैं गंभीर रूप से घायल हो गया था।
मेरे साथ जो बुज़ुर्ग आदमी था, उसके बारे में किसी ने कुछ नहीं कहा। ये क्लियर था कि जब मैं दरवाज़ा बंद कर रहा था, तब वो आदमी कार के अंदर आया था और शीट में छिप गया था। मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन भले ही कार को ढकने के लिए कुछ भी ना होता, या अगर मैं घर का दरवाज़ा बंद करने के लिए कार से बाहर नहीं निकलता तो भी मुझे लगता है कि बूढ़ा आदमी कार में ही होता। किसी ने मेरी स्टोरी पर यकीन नहीं किया, लेकिन कोई भी मेरी गर्दन पर पड़े निशान के बारे में नहीं बता सका। उस दिन के बाद मैंने फिर कभी highway पर गाड़ी नहीं चलाई और मैं बरसात के दिनों से और भी ज़्यादा डरने लगा। मैंने उस बूढ़े आदमी को फिर कभी नहीं देखा, लेकिन ऐसा कोई दिन नहीं जाता जब मैं उस बूढ़े आदमी के बारे में नहीं सोचता। सोचता हूँ कि वो कौन था, क्या था। ये उस समय की बात है जब जंगल में जाने के लिए बने गवर्नमेंट रूल्स इतने स्ट्रिक्ट नहीं थे। मैं और मेरा दोस्त अक्सर शिकार करने जाते थे। मेरे दोस्त के पास एक पेट डॉग था, कीको। वो एक गार्डियन डॉग था और बाकी जानवरों पर नज़र रखने में बहुत माहिर था। मैं और मेरा दोस्त निक उस वक्त 27 साल के थे। निक काफ़ी एक्सपर्ट था, क्योंकि वो नौ साल की उम्र से ही अपने पापा और दादाजी के साथ शिकार पर जाया करता था। मेरे लिए ये एक नया एक्सपीरियंस था, इसलिए जब हम शिकार करने जाते थे तो हम ये ध्यान रखते थे कि हम जंगल के अंदर जाएँ, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा जानवर हों और हम जल्दी उनका शिकार करने के लिए उन्हें ढूंढ सकें। हमारे शिकार वाले टाइम में ज़्यादातर मैं, निक और कीको ही होते थे, लेकिन कभी कभार निक के पापा भी हमारे साथ होते थे। हम वहाँ लगभग दो दिनों तक रहते और कभी कभी अगर सही से शिकार नहीं हो पाता तो हम तीन दिन भी रह लेते थे। जब तक मैं शिकार करने और सही तरीके से जंगल में सरवाइव करने में काफ़ी एक्सपर्ट हो चुका था तो एक दिन वो घटना हुई। मैं एक अच्छा कैंपिंग एरिया ढूंढ लेता था और फिर मैं एक टेंट लगा लेता था और आग भी जला देता था। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि शिकार नहीं मिलने पर जंगल में फ़ूड भी ढूंढ सकता था। इसके अलावा मैं हर चीज़ करने में एक्सपर्ट था। तो जब हम दो दिनों से अपने शिकार ट्रैवल में थे और निक ने अपने एक्सपीरियंस से ये कहा कि हम जंगल में रास्ता भटक चुके थे। निक ही वो इंसान था जिसने मुझे शिकार करना सिखाया था और बाकी ज़रूरी ट्रिक्स और स्किल्स भी सिखाई थी। इसलिए मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि हम रास्ता भटक गए हैं। हमने एक मीडियम साइज़ के हिरन का शिकार किया था और अपने बैकपैक के साथ हम उस हिरन को भी उठाकर ले जा रहे थे। आसपास काफ़ी मैग्नेटिक पत्थर थे, इसलिए हमारा कंपास सही से काम नहीं कर रहा था। साथ ही हमारे पास कोई मैप भी नहीं था। ऐसी सिचुएशन में या तो रात के लिए एक टेंट लगा सकते हैं और सूरज के निकलने के बाद रास्ता ढूंढना चाहिए। और जब तक आप किसी सेफ़ जगह पर नहीं पहुँच जाते तब तक पानी का पीछा करना सबसे सेफ़ है। निक और मैंने पहले भी उन जंगलों में शिकार किया था, इसलिए हमें पता था कि कुछ मील दूर एक नेशनल highway था। इस highway पर ज़्यादा ट्रैफ़िक नहीं होता था, लेकिन अगर हम उस highway तक पहुँच जाते तो आगे की ट्रैवल के लिए हमें ट्रक या कार में लिफ्ट भी मिल सकती थी।
मैं खुद अब जंगल में दो दिन रहकर पूरी तरह से थक चुका था और हमारे पास पीने का पानी भी कम था। साथ ही निक ने कहा कि हमारे पास वो मरा हुआ हिरन होना शायद बाकी जंगली जानवरों को अट्रैक्ट कर सकता था। इसलिए शाम हमने highway तक चलने का फैसला किया। इसके अलावा हमें अपना कुछ सामान भी छोड़ना पड़ा। सूरज डूबने के लगभग एक घंटे के बाद मेरी सेलफोन की रेंज आ गई और हमने highway तक जाने का सबसे छोटा रास्ता ढूँढने के लिए जीपीएस का यूज़ किया। इसलिए हमें दो घंटों के अंदर highway मिल गया। लेकिन उस रात हमारी किस्मत ने हमारा साथ नहीं दिया। कोई भी गाड़ी हमारे लिए नहीं रुकी और कभी-कभी ऐसा हुआ कि या तो हम जहाँ जाना चाहते थे उस जगह कोई गाड़ी नहीं जा रही थी या कीको के साथ होने से कुछ लोग हमें लिफ्ट नहीं देना चाहते थे। निक ने कहा, मुझे लगता है कि हमें कुछ देर रोड के साथ साथ चलना चाहिए। देखना चाहिए कि क्या हमें कोई गैस स्टेशन या इससे भी अच्छा एक मोटल मिल सकता है। तो पूरे दिन चलने से थक जाने के बावजूद भी हम चलते रहे। लगभग एक मील दूर हमें कुछ दूरी पर कुछ लकड़ी काटने वाले लोग दिखे। वो पाँच लोग थे और उन्होंने हमें अभी तक नहीं देखा था। उन आदमियों को देखने के बाद पहले तो हमें थोड़ा सुकून महसूस हुआ। हालाँकि निक मुझसे और कीको से कुछ कदम आगे चल रहा था। उसका इन लोगों के बारे में ख्याल कुछ और ही था। वो काफ़ी डर कर एक ही जगह पर रुक गया और खड़ा हो गया। अरे यार, क्या हुआ? रुके क्यों? मैंने निक से पूछा, जिस पर उसने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे आगे चलने से रोक दिया। उसने मुझे चुप रहने का भी इशारा किया तो हम वहीं खड़े होकर उन आदमियों को देख रहे थे। अब जब मैं उन लोगों को काफ़ी देर से देख रहा था तो मुझे कुछ अजीब फील हुआ। सबसे पहले कि वो आधी रात में लकड़ी क्यों काट रहे थे? इसके अलावा वे जंगल के अंदर क्यों नहीं गए थे, बल्कि highway के पास पेड़ क्यों काट रहे थे? शिकार के दिनों में पहले भी हम कुछ लकड़हारों से मिले थे और उनमें से ज़्यादातर लोग जंगल के अंदर ही जाते थे। और सबसे ज़रूरी बात यह थी कि उन्होंने सूरज ढलने से ठीक पहले ही काम करना बंद कर दिया था। मुझे लगता है कि ये लकड़हारे नहीं हैं, निक ने डरते हुए कहा। तुम्हें क्या लगता है फिर वो क्या कर रहे हैं? और तभी जिस पेड़ को वो काटने की कोशिश कर रहे थे वो गिर गया और क्लियर हो गया कि वो क्या करना चाहते थे। पेड़ जंगल में नहीं गिरा था, बल्कि सीधे highway पर गिरा था, जिससे सड़क का ज़्यादातर हिस्सा ब्लॉक हो गया था। यह बिल्कुल क्लियर था कि कोई भी फोर व्हीलर सड़क पार नहीं कर सकता था। हे लियो, हमें यहाँ से चलना चाहिए यार, निक ने मुझसे कहा। जैसे ही हम अपने कदम पीछे करने लगे, हमने देखा कि एक कार दूर से आ रही थी। हम दोनों जानते थे कि वो क्या कर रहे हैं, तो हम दोनों सड़क पर कूद पड़े और जल्दी से वहाँ आती हुई कार के लिए हाथ हिलाने लगे। ड्राइवर ने हमें देख लिया होगा, क्योंकि उसने कार स्लो की थी, लेकिन कोई कार से नीचे नहीं उतरा। अपनी जगह से हम एक आदमी को कार चलाते हुए देख सकते थे, जिसके पैसेंजर वाली सीट पर एक औरत थी और पिछली सीट पर दो बच्चे सो रहे थे।
निक ने ड्राइवर से कहा, हे सुनो, तुम्हें बीच में रोकने के लिए माफ करना, लेकिन प्लीज आगे मत जाओ। निक ने अपना इंट्रो दिया और बताया कि हमने पहले क्या देखा था। हालाँकि उस कपल ने सोचा कि हम झूठ बोल रहे हैं और हम ही कोई बुरे लोग हैं। हमने उन लोगों को यह समझाने की पूरी कोशिश की कि वे गलत डिसीजन ले रहे हैं, लेकिन वो आदमी हम पर चिल्लाने लगा और हमें हार माननी पड़ी। कुछ मिनट बाद एक ट्रक उसी रास्ते से आया और जब हमने ट्रक को रोका और ड्राइवर को बताया कि हमने क्या देखा था तो उसने हमें थैंक्स भी कहा और हमें पास के शहर तक छोड़ने को तैयार भी था। उसे कीको से भी कोई दिक्कत नहीं थी। अगले दिन जब मैं न्यूज़ देख रहा था तो रिपोर्टर एक ब्रेकिंग न्यूज़ रिपोर्ट कर रही थी। नेशनल highway पर मर्डर या एक नॉर्मल एक्सीडेंट। कल रात लगभग 11 बजे एक कार नेशनल highway सात पर से जा रही थी। ऐसा शक है कि कार में एक परिवार था। मार्क और नैन्सी फोन के कपल की बेरहमी से हत्या कर दी गई और उनके शव कार की सीटों पर पाए गए। हालाँकि ऑफिसर्स ने बताया है कि कार की पिछली सीट पर दो बच्चे भी थे। बच्चों को लापता घोषित कर दिया गया है और मॉरिस और एना फोन की बड़े पैमाने में तलाशी की जा रही है। उनकी उम्र चार और छह साल है। मौके पर मिले सभी सबूत इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि ये एक प्लान्ड मर्डर था, लेकिन किसी को भी गवाह की कमी के कारण डिटेक्टिव को इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाने में प्रॉब्लम हो रही है। इसके अलावा ये लापता बच्चों की तस्वीरें हैं। आप उन्हें कहीं भी देखें तो प्लीज इस नंबर पर कॉल करें। मैंने तुरंत ही निक को फोन किया। हे, क्या तुमने न्यूज़ देखी? हाँ, मैंने अभी देखी। मुझे लगता है कि हमें पुलिस को बताना चाहिए। बाद में उस सुबह हमने पुलिस को कॉल किया और उन्हें सब कुछ बताया जो हम जानते थे। आज तक वो केस सॉल्व नहीं हुआ और बच्चे कहीं भी नहीं मिले। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि उन लोगों ने हम पर विश्वास नहीं किया और सीधे अपने मौत की तरफ चले गए। हे गाइस, मेरा नाम आर्या है और सच कहूँ तो मुझे नहीं पता कि मैं आपको ये स्टोरी सुनाने के लिए कैसे जिंदा हूँ। ये सब 25 मार्च को शुरू हुआ। मेरे बॉयफ्रेंड का दो दिनों में बर्थडे आ रहा था और हमारा रिलेशन सच में मजबूत था। मैं उसे गिफ्ट देने के लिए कुछ ढूंढ रही थी। सच कहूँ तो हम दोनों में बहुत बहस होती थी और ये हमारे रिलेशन को ठीक करने का एक अच्छा मौका हो सकता था, इसलिए मुझे उसे एक बड़ा गिफ्ट सरप्राइज देना था। मैं अपने पसंदीदा स्पाइडरमैन एक्शन फिगर को बेचने वाले किसी पर्सन के लिए इंटरनेट पर काफी सर्च कर रही थी। बहुत एफर्ट्स के साथ मुझे कोई ऐसा इंसान मिला जो ये सब बेच रहा था। ये इंसान मेरा बचपन का फ्रेंड था जिसने मार्वल के सभी फिगर्स कलेक्ट किए हुए थे और जितने हो सके उतने बेच भी दिए थे। मैं अपने फ्रेंड के घर गई और उसने जल्दी से मुझे फिगर्स दिखाए। मुझे यकीन है कि टॉम मेरे बॉयफ्रेंड को ये काफी पसंद आने वाला था। मैं वहां अपने फ्रेंड के साथ कॉफी पीने और उसके साथ बातें करने के लिए रुक गई और कुछ घंटों के बाद मैं अपने घर पे वापस आ गई।
मेरा बॉयफ्रेंड नहीं जानता था कि मैं कहाँ हूँ। उस दिन के बाद मैं हैरान थी क्योंकि टॉम ने मुझसे बात करनी छोड़ दी थी। तो उसने मुझे अपने बर्थडे के लिए अपनी फैमिली के साथ लंच पर जाने के लिए अपनी कार में बिठा लिया। हम काफ़ी टाइम से डेट नहीं कर पाए और उसकी फैमिली काफ़ी दूर रहती थी। तो ये पहली बार होगा जब मैं उसकी फैमिली से मिलूँगी। इस टाइम मैं जो इमेजिन कर रही हूँ वो ये है कि असल में मैं उसकी फैमिली से कभी नहीं मिल सकती थी, क्योंकि इसकी फैमिली सालों पहले मर चुकी थी। मुझे अभी भी याद है कि कैसे उस दिन टॉम के कान से कान तक की स्माइल थी। लेकिन मैं बता सकती थी कि वो किसी बात को लेकर डरा हुआ और गुस्से में था। मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ, लेकिन उसने सिर्फ़ इतना कहा कि वो डरा हुआ था, क्योंकि वो अपनी फैमिली से काफ़ी टाइम बाद मिलने जा रहा था। और मैंने मासूमियत से उस पर यकीन कर लिया। जैसे ही मैं कार में बैठी, मैंने देखा कि उसने मुझसे एक भी शब्द नहीं कहा और ना ही मुझे देखा, वो बस अपनी धुन में था। हे, मुझे बताओ कि तुम क्या सोच रहे हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैंने तुमसे कुछ नहीं कहा। क्या तुम थोड़ी देर और सब्र नहीं रख सकती? तब तो सच में कुछ हो रहा है। अगर तुम मुझे सब्र रखने के लिए कह रहे हो तो इसका कारण यह है कि कुछ होने वाला है। बस बस सब्र रखो, ठीक है? मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ है। मेरे लिए एक सरप्राइज़? ये तुम्हारा बर्थडे है, मेरा नहीं। मैं उस बात के बाद थोड़ा अनकंफर्टेबल थी। मुझे लगा कि सरप्राइज़ अच्छा नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी मैंने उसे एक मौका देने का सोचा। ऐसा नहीं है कि वो मुझे या कुछ और भी मारने का प्लान बना रहा था। एक्चुअली कम से कम उस टाइम तो मैंने यही सोचा था। टॉम की कार तेज़ी से highway की तरफ़ जाने लगी। मुझे पता था कि उसके पेरेंट्स उस डायरेक्शन में रहते हैं। इसलिए मुझे कुछ अजीब नहीं लगा। जब हम highway पर चढ़े तो वो अजीब हो गया। टॉम ने कार की स्पीड को बहुत ज़्यादा तेज कर दी। कुछ मिनटों के बाद वो लिमिट से ज़्यादा स्पीड पर ले गया। मुझे चिंता होने लगी और मैंने उसे टोका, लेकिन उसने मुझे इग्नोर कर दिया। कुछ सेकंड्स के बाद उसने मुझे जवाब देना स्टार्ट किया। हे, यार सच में तुम्हें क्या हुआ है? तुम बहुत तेज जा रहे हो। और या, मुझे पता है कि तुम कुछ दिनों पहले एक लड़के से मिली थी। क्या? तुम किस बारे में बात कर रहे हो? क्या तुम मेरा पीछा कर रहे थे? तो तुम जान गई। खैर, अब झूठ बोलने का कोई भी मतलब नहीं है। हाँ, मैं तुम्हारा पीछा कर रहा था। अगर मुझे तुम पर शक हुआ तो यह क्लियर था कि मुझे पता लगाना था कि तुम कुछ गलत नहीं कर रही हो। और मुझे इसका कोई अफसोस नहीं है। मैंने जो देखा, मैं सही था। आखिर तुम्हारी दिक्कत क्या है? वो सिर्फ़ एक फ्रेंड था। मैं उससे तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट खरीद रही थी।
गुस्से में टॉम ने अपना हाथ मेरी गर्दन पर रख दिया और मुझे गुस्से से देखा। मेरे बर्थडे को बहाना बनाने की कोशिश मत करो। यह काफ़ी है कि तुमने मुझे धोखा दिया है। लेकिन मैं तुमसे सच कह रही हूँ। तुम्हारा हर शब्द मुझे गुस्सा दिला रहा है। मैं अपने फैसले से ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। फैसला? तुम किस बारे में बात कर रहे हो? तुम्हें अपनी सीट बेल्ट लगाने की कोशिश करनी चाहिए, मेरी जान। अचानक टॉम ने कार को घुमा दिया और सड़क के गलत साइड पर फ्रीवे पर गाड़ी चलाने लगा। सभी कारें बड़ी मुश्किल से उससे बचने में कामयाब रहीं। सौभाग्य से highway पर बहुत कम लोग थे और फिर टॉम ने अपनी स्पीड और ज़्यादा बढ़ा दी। अभी गाड़ी रोको, तुम्हें क्या हो गया है? क्या तुम पागल हो गए हो? टॉम ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और बस एक पागल की तरह गाड़ी चला रहा था। उसका ये रूप मैंने कभी नहीं देखा था। मैंने अपनी सीट बेल्ट लगाने की कोशिश की। इससे पहले कि मैं खिड़की से उड़ जाती, लेकिन मैं शॉक्ड थी। सीट बेल्ट थी ही नहीं। ओह, ऐसा लगता है कि तुमने सीट बेल्ट नहीं लगाई है। शर्म की बात है। तुम इसी लायक हो। मेरे जैसे अच्छे लोग ही जीने के लायक हैं। तुम पागल हो। कार रोको। तुम भी नहीं बचोगे, ये सिर्फ़ एक बेल्ट है। ठीक है, हम वो सब भी देख लेंगे। दुर्भाग्य से मुझे नहीं लगता कि तुम ये पता लगाने के लिए ज़िंदा रहोगी। तुम्हें पता है कि इतनी स्पीड पर अगर कार का एक्सीडेंट हुआ तो तुम ज़िंदा नहीं बचोगी। इससे पहले तुम्हारा सिर शीशे से टकरा जाएगा और तुम दूसरी कार से टकराकर फुटपाथ पर चली जाओगी। मेरी सेफ्टी के लिए मेरे पास सीट बेल्ट और एयरबैग्स हैं। तुम मेरे साथ ये क्यों कर रहे हो? मैं कभी भी किसी और के साथ नहीं रही। मैं बस ये चाहती थी कि तुम और मैं कुछ अच्छा समय बिताएँ। झूठ! सभी लड़कियाँ उतनी ही धोखेबाज हैं। तुम मेरे साथ इसलिए थी क्योंकि तुम मुझे अभी मिली थी। तुम मुझसे पहले ही उब गई थी और तुमने अपने फ्रेंड को डेट करना स्टार्ट किया था, है ना? मैं कसम खाती हूँ, मैंने ऐसा नहीं किया। मुझे झूठ से नफरत है। टॉम ने अपनी कार रास्ते से हटाई और दूसरी कार से उसने मेरी साइड में टक्कर मार दी। खिड़की का शीशा टकराकर टूट गया और मेरे हाथ में चोट लग गई। टॉम ने थोड़ा कंट्रोल खो दिया, लेकिन जल्द ही उसे कंट्रोल वापस मिल गया। दर्द होता है ना? तुम्हें पता है क्या? यह प्यार है। यह धोखे की कीमत है। जब से मैं तुम्हें जानता हूँ, मैं तुम्हारा पीछा कर रहा हूँ। मुझे हमेशा से पता था कि तुम कुछ अजीब करने वाली हो, लेकिन तुम जानती हो क्या? तुम मेरी हो, और जब मेरा कोई खिलौना खराब हो जाता है तो मैं उसे फेंक देता हूँ। इसके साथ ही टॉम ने एक ट्रक से टक्कर मारने के लिए स्पीड तेज कर दी। इस बार यह होने वाला था। ट्रक ने मेरे बॉयफ्रेंड की कार से बचने का कोई सिग्नल नहीं दिया। मुझे कुछ करना था, नहीं तो मैं वहीं मर जाती। मैंने बड़ी तेज़ी से टॉम की स्टीयरिंग व्हील को पकड़ लिया और कार को एक किनारे कर दिया। हम एक गड्ढे में गिरते चले गए और सीधे छोटी नदी में कार गिर गई। टूटे शीशे से कार में पानी भरने लगा।
ऐसा लगता था कि टॉम बेहोश हो गया था, इसलिए मैंने कार की उस टूटी हुई खिड़की से निकलकर तैरने और बचने की कोशिश की। लेकिन अचानक टॉम ने मेरा पैर पकड़ लिया। उसके चेहरे पर बहुत गुस्सा दिख रहा था। इस आदमी को खुद को बचाने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, वो बस मुझे मारना चाहता था। जैसे ही उसने मेरा पैर पकड़ा, मेरी साँसें थम गई। और इससे खराब बात थी कि मेरे शरीर का एक हिस्सा कार की टूटी हुई खिड़की से लगे जा रहा था और मेरी स्किन में अभी भी कांच लगा हुआ था। हर बार जब मेरा शरीर कार से टकराता था तो मैं महसूस कर सकती थी कि कांच के छोटे छोटे टुकड़े मेरी स्किन में और भी घुसते जा रहे हैं। अपने बचाव में मैंने टॉम के चेहरे पर जितना हो सके ज़ोर से लात मारी और मेरी तीसरी किक पर उसने मुझे जाने दिया और मैं मौके का फ़ायदा उठाकर भाग गई। जैसे ही मैंने ऐसा किया, मैं देख सकती थी कि टॉम मुझे पकड़ने के लिए अपने बाहों को फैला रहा था, जबकि कार गहरी और गहरी डूब रही थी। टॉम कभी कार से बाहर नहीं आ पाया। असलियत यह है कि यह सीट बेल्ट ही थी जिसने उसे डुबा दिया था, लेकिन उसे तैरना भी नहीं आता था। लगभग डूबते डूबते मैं बाहर निकलने और सांस लेने में कामयाब रही और जब पुलिस ने मुझे बचाया तो मैंने उन्हें सब कुछ बता दिया। कोई केस नहीं हुआ और ना ही किसी ने मुझसे सवाल किया कि मेरे साथ क्या हुआ था। यह पता चला कि टॉम वास्तव में टॉम नहीं था। उसका नाम फ्रांसिस था और वो अपनी पूरी फैमिली के मर्डर के लिए वांटेड क्रिमिनल था, इसलिए वो सबसे काफ़ी दूर रहता था। उस दिन के बाद से मैं कभी भी किसी पर भरोसा नहीं कर सकी। मुझे पता है कि बहुत से लोग अच्छे हैं और उनमें से सभी लोग मुझे मारना नहीं चाहेंगे, लेकिन मुझे एक बहुत बड़ी ट्रीटमेंट प्रोसेस से गुजरना पड़ा। हर बार जब मेरे पास कोई आता है तो मैं टॉम को उनकी आँखों में देखती हूँ और मुझे लगता है कि कोई इंसान कितना भी अच्छा क्यों ना हो, वे अपने अंदर एक सीरियल किलर को छिपा कर रख सकते हैं।